सेल्फ मोटिवेशन ये क्वेश्चन मुझे बहुत सारे लोग बहुत बार करते हैं कि हर दिन इतना मोटिवेशन कहाँ से लाया जाए कि हम अच्छी एक्सरसाइज करें अच्छा खाना खाएँ, ये डेली कैसे हो सकता है? It's not possible even can you imagine कि नहाने के लिए भी हमें सेल्फ मोटिवेशन की ज़रूरत चाहिए डेली कि हमें नहाना है। ये एक बहुत बड़ी मुसीबत है काफ़ी लोगों के लिए। मतलब सुबह सोचेंगे तो रात तक नहाएँगे सोच सोच के। सो uh, मुझे लगता है कि सेल्फ uh, मोटिवेशन के लिए कुछ चीज़ें हैं अगर हम उनका ध्यान रखेंगे तो एवरी डे हमें थोड़ा इजी हो जाएगा। और जिसमें सबसे पहला जो सेल्फ मोटिवेट हम कर सकते हैं वो है फोकस। हम लाइफ में अगर फोकस्ड रहेंगे ना अपने काम के लिए कि हमें पता रहना चाहिए कि हमारा ये काम है और हमें इसमें फोकस करना है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके लिए आपको गोल सेट करना पड़ेगा लाइफ में कि आपका गोल क्या है लाइफ में। अगर हेल्थ के प्रति है आपका तो आपको पता होना चाहिए कि मुझे मेरा हेल्थ बहुत अच्छा रखना है, ये आपका गोल होना चाहिए। तो अगर आप उसी की तरफ फोकस रहेंगे ना तो डेफिनेटली वो सेल्फ मोटिवेशन का पहला कदम होगा आपके लिए। और दूसरा कदम होगा आपका सोशल मीडिया से दूर रहना। सोशल मीडिया आजकल ऐसा हो गया है कि पूरा पूरा दिन लोग सोशल मीडिया पे रहते हैं और हमारा आधे से ज़्यादा दिमाग तो वहीं चलता है। तो जो अच्छी चीज़ें हैं और सेल्फ मोटिवेशन आएगा कहाँ से, क्योंकि हम दूसरी चीज़ों की तरफ ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। तो जितना हो सके अगर आप सोशल मीडिया से दूर रहेंगे, एक टाइम बना लीजिए कि हमको इतना ही सोशल मीडिया पे रहना है, अपना पोस्ट देखना है या पोस्ट करना है कोई चीज़ या कोई अच्छी चीज़ देखनी है। तो जितना आप कंट्रोल सोशल मीडिया पे करेंगे ना, आप एक बार करके देखिए, आपको पता लगेगा कि बस मुझे उतना ही हाथ लगाना है फ़ोन को, सोशल मीडिया देखना है और उतना दूर रहना है। तो आपका दिमाग दूसरी तरफ और ज़्यादा चलेगा, अच्छी चीज़ों की तरफ ज़्यादा चलेगा। वहाँ से आप अपना सेल्फ मोटिवेशन और ज़्यादा ला सकते हैं। और दूसरा है मेडिटेशन। मेडिटेशन काफ़ी लोगों को लगता है कि सिर्फ जो ओल्ड लोग हैं वो लोग करते हैं और इतना बेनिफिशियल नहीं होता। ऐसा काफ़ी लोगों ने मुझे बोला, इसलिए बता रही हूँ कि नहीं ये तो फोर्टी फिफ्टी के लोग करते हैं, हम लोग हम लोगों का इतना ध्यान जाता नहीं है उस तरफ। लेकिन मैं एक ही बात आपको बताना चाहती हूँ कि मेडिटेशन जो होता है ना, वो हमारे सेल्फ मोटिवेशन में इतना काम करता है, क्योंकि जब हम एक ही जगह बैठ के एक पाँच मिनट भी अगर आप सेल्फ यू नो मेडिटेशन करते हैं अगर आप, तो पाँच मिनट के अंदर अंदर जो आपका माइंड बहुत काम हो जाता है, रिलैक्स हो जाता है। वहाँ से आपको सोचने समझने की हमारी शक्ति जो होती है और ज़्यादा बढ़ जाती है मेडिटेशन से, और हम ज़्यादा कुछ लाइफ में और भी अच्छा कर सकते हैं। तो मेडिटेशन इतना ज़्यादा हमारे माइंड को रिलैक्स देता है और अच्छी चीज़ों की तरफ हम अग्रसर हो सकते हैं उससे। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और मैंने अपने काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को भी यही बताया और हमेशा बताती हूँ, और इतना बेनिफिट है उनको, ट्रस्ट मी। तो मेडिटेशन है, पूरा दिन में एक पाँच मिनट भी अगर आप मेडिटेट करते हैं तो वो आपको सेल्फ मोटिवेशन में बहुत काम आएगा। ये छोटी-छोटी चीज़ें ही हैं, अगर आप उनको इंक्लूड करते हैं अपनी लाइफ में ना, तो आपको बहुत काम आएगा अपनी हेल्थ बनाने में, या आप जो भी लाइफ में करना चाहते हो तो एवरीडे आपको मोटिवेट करेगा वो। अभी दूसरा है कि नेगेटिव लोग, ऐसे जो नेगेटिव लोग होते हैं ना, नेगेटिव थॉट्स और नेगेटिव लोग, नेगेटिव लोग अगर आपकी लाइफ में नहीं होंगे ना तो ऑटोमेटिकली आपको वो थॉट्स भी नहीं आएँगे। तो ऐसे लोगों को प्लीज़ अपनी लाइफ से बिल्कुल दूर रखिए। ट्रस्ट मी, मेरी लाइफ में कोई नेगेटिव नहीं है, क्योंकि मैं बात ही नहीं करती हूँ ऐसे लोगों से, मैं बहुत दूर रहती हूँ, चाहे वो कोई भी रहने दो, चाहे मेरे क्लोज फ्रेंड्स रहने दो। पहले तो इतने ज़्यादा फ्रेंड्स नहीं हैं मेरे, पर मैं कभी भी ऐसे किसी इंसान से बात करना पसंद नहीं करती जो नेगेटिविटी है जिसमें, और हमेशा जब भी फ़ोन करो, एक तो ऐसे लोगों से बहुत दूर रहो। सपोज़ अगर आप किसी को कॉल कर रहे हो और अपना फ्रेंड को, और you know एक होते हैं कि अगर आपने किसी को पूछा है कि हेलो how are you, तो सामने से रिस्पॉन्स आता है कि hey I am good, I am fantastic, I am I am super fit, और इस तरह की एक हंसमुख और एक you know jolly nature के लोग होते हैं। एक तरफ आप किसी को फ़ोन करते हो तो आता है कि ठीक है, लाइफ चल रही है, ये वो ब्ला ब्ला, एकदम सुस्त वाले जो लोग होते हैं। एक बार आप किसी का ऐसा सुन सकते हो, लेकिन बार बार किसी का ये सब सुनना वो आपको भी बर्दाश्त नहीं होगा। तो ऐसे लोगों से प्लीज़ आप दूर रहिए। It's not about the friendship and all कि आपकी अच्छी फ्रेंडशिप है इसके लिए आपको बात करनी है क्या, लेकिन ये आपकी खुद की लाइफ भी है। मुझे लगता है कि इस तरह के लोग जो होते हैं ना, सेल्फ मोटिवेशन में बहुत ज़्यादा बाधा डालते हैं, तो ऐसे लोगों से थोड़ा सा दूर रहिए और नेगेटिव लोगों से तो बिल्कुल दूर रहिए जो नेगेटिव बातें करते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपके अंदर वो पॉजिटिविटी आ जाएगी लाइफ के लिए। अभी दूसरा है कि जब हम बहुत ज़्यादा उदास होते हैं, मोटिवेशन नहीं होता, तो एक काम जो है मैं करती हूँ, मोटिवेशनल वीडियोस देखना या मोटिवेशनल टॉक्स होती हैं वो देखना। यूट्यूब और सोशल मीडिया जो है वो अंबार है। मुझे लगता है कि वहाँ अगर हम यूट्यूब में जाएंगे और कुछ भी मोटिवेशनल वर्कआउट देखते हैं या मोटिवेशनल स्पीच देखते हैं या वीडियोस देखते हैं, एक अजीब सा मोटिवेशन मिलता है उन चीज़ों को देख के, जो मैं करती हूँ। मेरे फेवरेट स्पीकर हैं संदीप माहेश्वरी, जो मुझे बहुत कनेक्ट करते हैं, मैं उनकी स्पीच बहुत देखती हूँ। काफ़ी टेड टॉक ऐसी हैं जो मैं बहुत देखती हूँ, वीडियोस काफ़ी ऐसे हैं। तो सोशल मीडिया में जो है वो अगर बहुत सारी बुराई बुराइयाँ भी हैं तो बहुत सारी अच्छाइयाँ भी हैं। तो यूट्यूब में काफ़ी ऐसे वीडियोस, ऐसी चीज़ें हैं, अगर आप ऊपर लिखेंगे कि मोटिवेशनल स्पीच देखनी है या क्या, अगर वो चला के भी बैठ जाते हैं आप, तो ऑटोमेटिकली you know हमारा दिमाग वहीं जाता है। तो मुझे ये बहुत हेल्प किया है मेरी लाइफ में। अभी दूसरा है पॉजिटिव रहना। अपनी लाइफ में ना अगर आप पॉजिटिव नहीं हो ना तो आ, मुझे नहीं लगता कि आपको कभी मोटिवेशन मिलने वाला है। आप कभी भी किसी भी काम को ये मत बोलिए कि मैं ये काम नहीं कर सकता हूँ या मैं ये काम नहीं कर सकती हूँ। अभी मेरी लाइफ है, मैं कभी भी किसी काम को ये नहीं बोलती हूँ कि मुझसे ये काम नहीं होगा।
मैं हमेशा सोचती हूँ कि इसको ट्राई करना चाहिए। कभी भी अपने मुँह से ये मत निकालो, अरे ये तो मुझसे हो ही नहीं सकता, इसको छोड़ दो, मैं नहीं कर सकता ये। सो ये जो लाइन है ना, ये लाइन मुँह से निकालनी ही नहीं चाहिए बिल्कुल भी। हमेशा पॉजिटिव रहिए, चीज़ों को ट्राई करिए। अगर आप ये नहीं करो नहीं करो वो एक अलग बात है। जैसे मैं थी, जब मैं वर्ल्ड चैम्पियनशिप जब मैंने किया तो मेरे लिए बहुत डिफ़िकल्ट टास्क था उस समय। शायद इस समय बताना थोड़ा इजी होगा, पर उस समय बहुत डिफ़िकल्ट था। बट मैंने वो चैलेंज एक्सेप्ट किया और जीतना हारना वो मेरे लिए इतना इम्पॉर्टेंट नहीं था, पर मुझे था कि मुझे एक्सपीरियंस लेना है, वहाँ जाना है मुझे। तो मैंने वो जो एक टास्क था मैंने उसको एक्सेप्ट किया और वर्ल्ड चैम्पियनशिप किया, और वो एक इतनी अच्छी जर्नी थी मेरी। तो शायद अगर मैं नेगेटिव होती, मना कर देती, तो शायद कर ही नहीं पाती बिल्कुल भी। तो यस, हमेशा पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव माइंड रखिए, पॉजिटिव लोगों से मिलिए, अपने आसपास के जो लोग हैं, एक ऐसा सर्कल होना चाहिए आपका जहाँ सिर्फ पॉजिटिव लोग हों। ये बिल्कुल जो ऐसे लोग होते हैं ना, कुछ कर नहीं सकते, अरे तू क्या कर पाएगा, अरे तुम ये सब नहीं कर सकते हो, अरे तुझसे तो होगा ही नहीं ये, अरे मैं तो ये सब कर ही नहीं सकता, जो इस तरह के जो थॉट्स होते हैं ना, बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए, बिल्कुल लाइफ बर्बाद हो जाने वाली है आपकी। तो स्टे पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव रहिए, एकदम खुश माइंड से बिल्कुल रहिए। और दूसरा है कि हम लास्ट जो लास्ट तो नहीं बोलूँगी मैं इसको, आ, अपने आप को हम लोग क्या होता है लाइफ में क्रेडिट नहीं देते हैं कभी भी। हम काफ़ी चीज़ें हैं जो अच्छी करते हैं हम लाइफ में, हम डेली रूटीन में बहुत सारी चीज़ें हैं जो अच्छी करते हैं, आ, वो हम अपने आप को क्रेडिट देना भूल जाते हैं और हमेशा दूसरों की बातें करते रहते हैं। तो हमेशा अपने आप को क्रेडिट देना भी सीखिए कि हम भी, हमने भी ये काम अच्छा किया है और हम और भी अच्छा कर सकते हैं। सो अपने ऊपर प्राउड करिए। ये काम नहीं कि आपने बहुत बड़ा कोई काम कर दिया है तभी आपको अपने ऊपर प्राउड होना चाहिए। हमारे डेली रूटीन में भी छोटे-छोटे ऐसे काम होते हैं, तो अपने आप को क्रेडिट देना सीखिए और अपने ऊपर प्राउड करिए। और लास्ट जो मैं हमेशा करती हूँ कि सुबह उठ के मैं काफ़ मैं काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को भी बोलती हूँ, मैंने अपने इंटरव्यूज़ में भी बोला हुआ है कि अ, अपने से प्यार करना सीखिए सबसे पहले। दूसरा क्या कर रहा है, दूसरे ने क्या किया है, बड़ा ये वो सब, कितना पैसा कमाया, ये सब बहुत सारी चीज़ें हम दिमाग में रख के चलते हैं। आप खुद क्या कर रहे हैं ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो सुबह उठ के रोज़ अगर आप you know gratitude जिसे बोलते हैं ना, कि भगवान से हाथ जोड़ के सिर्फ इतना बोले कि भगवान आपने ये जो सांस दी है जो चल रही है हमारी, और आपने इतनी छत दी है घर पे हमारा सर के ऊपर, वो कितना इम्पोर्टेंट है, उस सब के लिए शुक्रिया करिए भगवान को, धन्यवाद करिए भगवान का, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और अपने आप को सुबह सुबह उठ के आईने में देखकर बोलिए कि yes you are the best. अपने आप को अगर हम ये सब बातें बोलते हैं ना, अपने आप को क्रेडिट देते हैं, अपने ऊपर प्राउड करते हैं, अपने से प्यार करते हैं, तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो होती हैं ना, मुझे लगता है हमारी लाइफ में बहुत काम आती हैं और ऑटोमेटिकली वो मोटिवेशन आ जाता है। लोग क्या हैं, लोग तो बोलते रहेंगे, मैं हमेशा अपने वीडियोस में बोलती रहती हूँ, उनका ध्यान मत दीजिए। ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं कि अपने आप को मोटिवेट करते रहना, डेली फोकस रखिए, गोल सेट करके चलिए।
अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखिए। सबसे बड़ी बात है कि जब हम एक्सरसाइज करते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना है, सिर्फ थर्टी मिनट्स दीजिए अपनी एक्सरसाइज को। मेडिटेशन करिए, अगर आपको योगा अच्छा लगता है तो योगा करिए। अगर आप इसको थोड़ा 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 भी करेंगे ना, बहुत ज़्यादा नहीं, तो उससे क्या होगा, बीस मिनट कब एक घंटा हो जाएगा आपको पता ही नहीं लगेगा। तो इस तरह से आप शुरुआत करिए, क्योंकि एक्सरसाइज जब तक आप आ, मतलब अगर आप एक्सरसाइज अच्छी करोगे, भले थोड़ी सी भी करो, तो हमारा क्या होता है, प्रॉपर ऑक्सीजन मिलती है, हमारा माइंड एकदम खुल जाता है बहुत अच्छे से। आप जितना अच्छा खाओगे उतना अच्छा आपका हेल्थ होगा। तो ये बहुत ज़्यादा उसमें नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा से शुरू नहीं करना है, आप छोटे-छोटे से भी शुरुआत करोगे ना, बर्डन नहीं लगेगा आपको अगर आप छोटे से शुरुआत करोगे तो। तो प्लीज़ आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए और खुश रहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरे क्या कर रहे हैं दूसरों को भाड़ में जाने दो, हम क्या कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है। खुश रहिए, बेबी स्टेप उठाइए और डेफिनेटली you know आपको ये सेल्फ मोटिवेशन में डेली बहुत ज़्यादा काम आएगा। प्यार करिए अपने आप से। और यस, मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग्स हैं जो मैं हमेशा बोलती रहती हूँ सबको कि आ, हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग है जिसमें मैं और मेरी टीम हम सारे स्टूडेंट्स का ध्यान रखते हैं। हम डेली उनसे बात करते हैं, उन्हें कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो उसको you know कोशिश करते हैं कि उसको ठीक कर सकें। और uh, मेरी ट्रेनिंग्स जो होती हैं बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होती हैं। मैं अपने स्टूडेंट को ऐसा कुछ डिफ़िकल्ट नहीं बताती हूँ कि उनको प्रॉब्लम हो करने में। सबके बॉडीज़ अलग हैं, सबके मेडिकल कंडीशन अलग हैं, तो हर एक का अलग-अलग मुझे ध्यान देना पड़ता है। सो प्लीज़ आप अपना ध्यान रखिए और मुझे लिखिए KIRAN DEMBLA at Gmail dot com पे और definitely I will try my level best to train you and guide you. So thank you so much. Bye bye.